हेपी है एक बस नाम ही गुंज रहा है हेलो फ्रेंड्स बूर्निंग मैं डॉक्टर ईश हांडा आईरवेधिक अड्वाइजर एपी हेल्थ इंडिया से फ्रेंड्स मैं आज आपको जिस प्रड़क्त के साथ इंट्रडूस कराना चाहरा हूं उसका नामें चंड शकते हैं फ्रेंड्स मेल्स मर्दों की बहुत कॉमन सी प्रॉब्लम है शीगर पतन टाइमिंग कम लगना शुक्रानों की कमी इंफर्टिलिटी जिसको हम कहते हैं बांजपन बहुत कॉमन सी प्रॉब्लम है यह इंसान को कभी ना कभी किसी ना किसी लेवल पर डिप्रेशन का शिकार बना देते हैं फ्रेंड्स यह बहुत कॉमन प्रॉब्लम है अपनी बच्पन की गलतियों के कारण समझ लीजिए यह हमारा कान पीन समझे यह हमारे जीवन शैली समझ लीजिए सेक्शुल वीटनेस इंपोटेंसी बहुत कॉमन प्रॉब्लम है आज के युग में एचे चाहिए इस चीज को समझा इस चीज को किस तरीके से ट्रीट किया जाया उसको एक पूरा ट्रीट करने के लिए हमने पूर दोरे को बढ़ाता है फ्रेंड्स बेसिकली अगर हम समझे यह जो सेक्शुल वीकनसी बेसिकली नसों की कमजोरी है जब खून का दारा औरगन में प्रॉब्लम नहीं जा पाता है तो यह आपकी प्रॉब्लम डवेलप होती है जरूर यह मैं आपकी बात कहूंगा कि जो दिम लगेगा तो अगर हम अपना खान पर बढ़िया कर लेते हैं और जो परानी आयोगी कमजोरिया हैं हम उनको कोई सप्लिमेंट लेकर दूर कर लेते हैं तो आप एक कभी भी आपके साथ यह नहीं लगेगा कि आपको किसी तरह की कमजोरी है हम आज आपको रूबरू कि क्यों आपने शन्शक्ति किट का इस्तिमाल करना है और हमारे पर भरूसा करना है इसको तीन से पांच मेने आपने लगा तर इस्तिमाल करना है और आपको अवश्य इसके अच्छे प्रिबाब जानने को और देखने को मिलेगा फिरिंस हमारा जो सबसे पहला अश्वगंदा के जो अर्थ है वो है कि 100 अश्वज, 100 गोडों के समान ताकत है गोडे सबसे ताकतवर पर जाती है अगर इसको गरंतों में अश्वगंदा का नाम दिया गया है तो उसके में अश्वगंदा के समान शक्ती भी है दूसरा है कौँच बीज, कौँच बीज जो हमारा बीरज है उसको गाड़ा करता है, उसको बलपरदान करता है, शुकरानों को तेजी से बनाता है आपके शरीर के अंदर तीसरा है अक्रकरा अक्रकरा आपके शुक्रानों को बढ़ाती है आपके लिंक में अक्राव को बढ़ाती है और आप में एक उर्जा का संचार करती है उसके बाद है शतावरी जो शतावरी है वो आयरुवेदा के गरंतों में अपने ताकती गुनों के कारण जाने जाती है औ जो कि किसी भी प्रकार की शुक्रानियों की कमी, बांजब्ञपन, कमजूरी, नसों में या मासपेशिंom उसको ताकत देती है, लिंक के अकडाव को बढ़ाती है, आपके शुक्रानियों की कमी को जड़ से मुकाती है, उससे अगला है सुद शिलाजीत कोई भी ऐसा खनिज ताकतवर पदार्थ जिसको विटाम मेनिया मिनरल्स कह दे जो कि शिलाजीत में नहीं शिलाजीत खुद अपने ताकतिये गुनों करके जाना जाता है और ये हमारी इस मेडिसन का एक हिस्सा है उससे अगला है लोह बसन जो लोह बसन है वो शुकरानों की मोटिलिटी उसको मूव कराना उसको सचार रूप से चलाने के लिए कारक है और ये बहुत यची वाश्यदी है जो कि आपको हर तरह के रोग से मुक्त कराती है सेक्शुल वीकनस के तौर पर जो भी है उसके बाद स्वर्ण वंग बसन स्वर्ण वंग बसन शुकरानों को गड़ा करती है शुकरानों की अलपता को कम करती है, खतम करती है शुकरानों की ताकद को मेंटेन करती है लिंग का अकड़ा बढ़ाती है आपके श्रीर को हिष्ट पुष्ट बनाती है अब्रक बसम हमने इसकर के इस्तमाल के अब्रक बसम शरीर को ताकत परदान करती है नसों को चलाने का कारक है और sexual weakness कहीं ना सिरफ नसों का नुपस है उसके बाद है मकर्दवज विश्व की जो सबसे बेतरीन आश्दी है सेक्स को ताकतवर बनाने के लिए वो मकर्दवज है तो मकर्दवज का इस्तमाल हमारे इस किट में प्रॉपरली किया गया है उसके बाद है लवंग जो लॉंग है वो कून के दोरे को बढ़ाता है अपने ऊशन वीरे गर के लिंग के अकडाव को बढ़ाता है उसके साइस को बढ़ाता है और sex करने का जो आपका interest है जो आपका man है उसको बढ़ाता है गोकरू जो गोकरू है वो हमारे मासपेशियों। हमारे नस्तों और हमारे शुकुरानीों को बल परदान करता है इम्बली बीज इम्बली बीजी सुकुरानियों को गाडा करने का कारे vergarcych विदारीकंद विदारीकंद शरीर को बल मास पेशों को बल और ताकत परदान करता है उसका आगे वला है जैफल और जवित्री जैफल और जवित्री ये ऊशन वीरिय द्रवे हैं और ये लिंग में जो कून का दोरा है उसको बढ़ाते हैं शरीर की सभी मासपेशियों को बल और ताकत परदान करते हैं और इंपोटेंसी जो इरेक्शन में प्रॉब्लम है उन सब चीज़ों को ये बहुत बढ़िया तरीके से कंट्रोल करते हैं है सो फिरेंग ये सब चीज़ें इस एक कैपसूल जोसको जेड़ में गूल के इस में डाली गई हैं तो । अगर मरीज की कमझोरी कम है तो एक कैपसूल सुबाशाम अगर छुड़ी ज्यादा कमझोरी ये एक यूनीक प्रड़क्ट क्यों है क्यों शंशक्ति पाउडर हो नहीं सकता कि कोई इसका इस्तिमाल करे और इसको रहत ना मिले मैं आपको रूमरू कराना चाहूंगा कि कौन से ऐसे इसमें खनीज है कौन से ताक्रत कुछ जड़ी बूटियां है जो कि इसको अचू कोशल सबसे पहले बस्त जो नो बश्ति हैं वहारे शुकृरानों को बन परदान करती है ntक को बढ़ाती है और आपका जो लिंग मढबिसर्ट को रही ये मास पेशी और नसों को ताकत देती है उसके आगे है शतावरी शतावरी हो जो है शतावरी बेसिकली हमारे श्रीर में बल को बढ़ाती है ताकत को बढ़ाती है और पूरा विश्व इस चीज का लोह मानता है कि शतावरी का असर श्रीर में नसों और मास पेशों को ताकत देने के लिए होता है उसके आगे है वंग बसम वंग बसम शरीर में शुकरानों को बलपरदान करती है शुकरानों को ताकत परदान करती है जिन लोगों के स्पर्म काउंट कम भी है उनके लिए भी है कचू कोश दी है अगला है इसमें सफेद मुसली, सफेद मुसली शरीर को ताकत परदान करती है, शुकरानों को बन परदान करती है, शुकरानों को तेजी से बनाती है हमारे शरीर के अंदर, बीरच को गाड़ा करती है और नसों और मास पेशों को ताकत परदान करती है उसके आगे है कौँच मीट कौँच मीट जो शुकरानों को बल परदान करता है शुकरानों को बनाता है जो नैचरल हॉर्मोन्स हमारे शुकरानों को बनाने के लिए चाहिए उसको बल परदान करता है उसके आगे है सालब मिश्री मैंने जैसे पहले कहा सालब मिश्री एक ऐसी ओचली है जो इसको खाएगा हो ही नहीं सकता उसका शरीर में असर ना आए ये शुकरानों को इतनी तेजी से बढ़ाता है कि विशे में कोई ओचली ऐसी नहीं है जो लोग कंप्लेयन करते हैं कि हमारा समय नहीं लगता समय की कमी हिर रहती है आपके इंजॉइमेंट में आपके प्लियर में उसको काल hydР है उसको खतम करती है यह चीज़, उसके आगे हमने इसमें डाला है परवाल पिश्टी, परवाल पिश्टी जो है वो बेसिकली आपके कून के दौरे को बढ़ाती है और शुक्रानुवों में जो एक कमी होती है पोश्चक तत्मों के उसको पूर्ण करती है, उसके आगे है जो हमने इसमें समावे करका है वो है तालम खाना तालम खाना बीरज को गाड़ा करता है स्पर्म को ताकतवर बनाता है इंफर्टिलेटी की प्रावल्म को खर्तम करता है उसके आगे है कपूर, जो कपूर है वो बेसिकली स्परम्स को ताकत परदान करता है, पूर के दौरे को बढ़ाता है और नसों और मास बेश्यों को बल परदान करता है उसके आगे इमली गरी इमली गरी, सालव, पंजा ये दोनों जो आउश्डिया ही ये शुकरानियों को गाड़ा करने के लिए कारक है नसों और मासरेश्यों को बलपरदान करते हैं वीरज को बहुत गाड़ा करते हैं ये सबी कॉंबिनेशन इसमें 100 ग्राम की पैकिंग में हम लोगों ने फ्रेंट्स लाँच किया है और ये जबरस तरीके से काम करता हमें ड्वाइस करते हैं अगर किसी को वीकनेस कम है तो 2 ग्राम दिन में एक बार अगर वीकनेस ज़ादा है तो 2 ग्राम सुबह और 2 ग्राम शामभीस का इस्तिमाल कर सकते हैं 16 साल से कम आयू के बच्चे इसका इस्तिमाल ना करें और उससे उपर ये बहुत अच्छे रजल्स देती है इसी कड़ी का तीसर प्रड़क्ट है शंशक्ती ओयल फ्रेंट ये एक ओयल है जो कि हमने इसको लिंक पर लगाना है इसकी दो बूनदे हम लिंक पर लगाते हैं और उसका आदा मिनुट से एक मिनल इसकी मसाज करते हैं उपर से नीचे और नीचे से उपर के मोशन में इससे जो खून का दौरा है वो लिंग में प्रॉपरली पहुंचना शुरू हो जाता है और जिन भी लोगों को ये समस्या रहती है कि लिंग में अकडाव कमाता है ये लिंग का साइज कम है या उनको जो सेक्स के दुरान प्लेयर नहीं आता है उसका अराम से इस्तेमाल कर सकते हैं और बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको इन सब एक किट के रूप में आपको मिलेंगे फ्रिंट्स में एक और चीज़ आपको बताना चाहूंगा अगर आप एक महीना हमारा वड़ा प्यूस करते हैं ये तो ये मतांकर लीज़े कि इससे आपको रिजल्ट नहीं आ रहा है अगर आपको एक महीने पर रिजल्ट नहीं आ रहा है तो फ्लीज ये चीज़ समझ लीजिए कि आप में कमजोरी का स्थर बहुत जादा है आप इसको पांचे महीने तक अराम से इस्तिमाल कर सकते हैं अगर कोई शूगर का मरीज़ है तो भी इसको अराम से इस्तिमाल कर सकता है इसमें कोई दिक्कत नहीं है आपके इस product को अपनाईए अजमाईए हमें विश्वास है हम आपके विश्वास पे पूर्ण करे उत रहेंगे आपको फिर भी इस product के बारे में कोई भी knowledge ये किसी भी तरीके से आपको कुछ भी हमारे से जाना चाते हैं हमें खुशी होगी हम आपके इस विश्वास पे करे होता सके धन्यवाद